गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome to UniversalBiology. हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास ट्वेल्व बायोलॉजी का chapter number two, Sexual Reproduction in Flowering Plants। अभी तक में हम लोगों ने पढ़ लिया है कि फ्लावर के मुख्य चार भाग होते हैं, कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोसियम और gynoecium. एंड्रोसियम को कहते हैं फ्लावर का मेल पार्ट और gynoecium को कहते हैं फ्लावर का फीमेल पार्ट। ठीक, एंड्रोसियम के यूनिट को कहते हैं स्टामेन और gynoecium के यूनिट को कहते हैं carpel या Pistil. एक स्टामेन जो होता है वह फ्लावर का वास्तविक मेल पार्ट होता है, ये सब हम लोग पढ़ चुके हैं। ठीक, स्टामेन में एक डंठल जैसा स्ट्रक्चर होता है जिसको हम फिलामेंट कहते हैं। उसके ऊपर एक एंथर पाया जाता है। एंथर प्रायः दो लोब से मिलकर के बना होता है और एंथर के प्रत्येक लोब में दो चैम्बर प्रेजेंट रहता है। उस चैम्बर को कहते हैं माइक्रोस्पोरेंजियम या फिर उसको बोलते हैं पॉलन सेक। इस माइक्रोस्पोरेंजियम या पॉलन सेक के अंदर माइक्रोस्पोर का निर्माण होता है। ठीक, ये माइक्रोस्पोर आगे चल करके pollen grains के रूप में विकसित होता है। हम लोग पढ़ लिए थे कि एंथर की वाल में चार लेयर पाई जाती है। सबसे बाहर एपिडर्मिस, उसके अंदर एंडोथेसियम, उसके अंदर मिडिल लेयर और सबसे अंदर में टेपिटम। ठीक है, ये जो टेपिटम होता है, अब एक क्वेश्चन हम यहाँ पूछते हैं सबसे कि ये जो टेपिटम है, टेपिटम का जो सेल्स है यानी टेपिटल सेल, उसमें कितना न्यूक्लियस प्रेजेंट रहता है? टेपिटम की जो सेल्स होती है, टेपिटल सेल, उसमें कितना न्यूक्लियस प्रेजेंट रहता है? ये एक क्वेश्चन है जो कि लिख करके भेजना है कमेंट बॉक्स में। एक और क्वेश्चन देंगे इसके बाद। हम लोग समझ गए कि ये जो pollen grains का स्ट्रक्चर होता है, इसमें बाहर से दो कवर होता है। सबसे बाहर जो मोटा कवर होता है उसको बोलते हैं एक्साइन, उसके अंदर का जो पतला कवर होता है उसको बोलते हैं इंटाइन। तो सेकेंड क्वेश्चन है कि ये जो, जो एक्साइन होता है, एक्साइन किस ऑर्गेनिक कंपाउंड का बना होता है? लिख के बताना है कि ये जो एक्साइन है यह किस ऑर्गेनिक कंपाउंड का बना होता है। तो दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन टेपिटल सेल में कितना न्यूक्लियस प्रेजेंट रहता है, दूसरा क्वेश्चन एक्साइन किस ऑर्गेनिक कंपाउंड का बना होता है। इस दोनों क्वेश्चन का आंसर लिख भेजना है कमेंट बॉक्स में। ठीक है, हम लोग ये भी पढ़ लिए थे कि फ्लावर का फीमेल पार्ट होता है gynoecium, gynoecium के यूनिट को हम कहते हैं carpel या Pistil. एक carpel जो होता है उसके बनावट को भी हम लोग समझे थे। अभी आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे Pistil या carpel के बारे में, Megasporangium या ovule के बारे में, और पढ़ना है क्या, एम्ब्रायोसेक के बारे में। तो अगर हम सब चीज पढ़ें तो ये लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। इसलिए आज हम लोग केवल Pistil और Megasporangium के बारे में पढ़ेंगे और वास्तव में ये जो एम्ब्रायोसेक है इसके बारे में हम लोग अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, नहीं तो फिर ये लेक्चर काफी बड़ा हो जाएगा। तो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं Carpel या Pistil को समझना। पहले Carpel या Pistil को समझेंगे, उसके बाद हम लोग Megasporangium या फिर Ovule को समझेंगे। हम लोग जानते हैं कि फीमेल पार्ट होता है gynoecium, gynoecium का यूनिट कहलाता है Carpel या Pistil. तो एक Carpel का जो फिगर है, थोड़ा देखना है, यहाँ ध्यान से देखना है, ये है एक Carpel, ये हो गया एक Carpel या Pistil, ठीक है। ये जो Carpel या Pistil है, इसमें ये एक Carpel एक फीमेल ऑर्गन को रिप्रेजेंट करता है। एक Carpel एक फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन हुआ। इस Carpel में तीन भाग होते हैं। सबसे ऊपर ये जो चपटा वाला भाग है इसको बोलेंगे stigma. ये जो लंबा सा पतला भाग है इसको बोलते हैं स्टाइल, और नीचे जो फुला हुआ भाग है इसको कहते हैं ovary. और इस ovary के अंदर में प्रेजेंट रहता है ovule. इस ovary के अंदर में प्रेजेंट रहता है ovule. हम लोग ये सब पढ़ चुके थे, लेकिन अभी हम लोग देखते हैं कि एनसीईआरटी बुक में क्या लिखा हुआ है। ये हम लोग जो gynoecium पढ़ रहे हैं, Carpel या Pistil के बारे में पढ़ रहे हैं, हम लोग पहले से पढ़ चुके हैं। अभी हम लोग ट्वेल्व क्लास के बुक में जो लिखा हुआ उसको हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। Carpel या Pistil, the gynoecium represent the female reproductive part of the flower, यानी कि gynoecium जो है ये फ्लावर का फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को दर्शाता है, ठीक। फिर देखो क्या है, the gynoecium में consist of the single pistil या Carpel, या फिर जो है बोलता है कि may be more than more than one pistil या Carpel. मतलब ये कि gynoecium में या तो एक Carpel या Pistil हो सकता है या फिर एक से ज्यादा Carpel या Pistil हो सकता है। जब gynoecium में एक Carpel होगा, जब gynoecium में एक Carpel या Pistil होगा, ठीक है, सिंगल एक Carpel या Pistil होगा, तब हम उसको बोलेंगे मोनोकार्पेलरी। तब क्या बोलेंगे, मोनोकार्पेलरी। और अगर gynoecium में एक से ज्यादा Pistil या Carpel होगा, मोर देन वन, एक से ज्यादा Carpel या Pistil होगा, तब हम उसको बोलेंगे मल्टीकार्पेलरी। क्या बोले, gynoecium के यूनिट को कहते हैं Carpel या Pistil.
Gynoecium या तो एक Carpel या Pistil का बना हो सकता है या तो एक से अधिक Carpel या Pistil का बना हो सकता है। जब gynoecium में केवल एक Carpel होगा तब हम उसको बोलेंगे मोनोकार्पेलरी। जब gynoecium में एक से ज्यादा Carpel होगा तब हम उसको बोलेंगे मल्टीकार्पेलरी। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। When there are more than one pistil may be fused together, syncarpous और मे बी फ्री यानी एपोकार्पस। मतलब जब gynoecium में एक से ज्यादा Carpel या Pistil रहता है तो वह सभी Carpel या तो आपस में जुड़ा हुआ रह सकता है या तो एक दूसरे से अलग हो सकता है। gynoecium में जब एक से ज्यादा Carpel या Pistil होगा तो वह सभी Carpel या तो आपस में ज्वाइंट रहेगा या तो एक दूसरे से अलग-अलग रहेगा। तो जब सभी Carpel आपस में ज्वाइंट रहेगा तब हम उसको बोलेंगे Syncarpous. याद रखना यह सब टर्म। जब सभी Carpel या Pistil आपस में ज्वाइंट होगा तब हम उसको बोलेंगे Syncarpous, और जब सभी Carpel या Pistil एक दूसरे से अलग-अलग होगा तब हम उसको बोलेंगे एपोकार्पस। ठीक, आगे देखो क्या है। Each pistil has three parts. Pistil या Carpel में तीन भाग होते हैं, कौन कौन? Stigma, style and ovary. ये stigma, स्टाइल और ये हो गया ovary. ठीक, आगे देखो क्या है। The stigma serves as the landing platform for pollen grains. यानी stigma जो है यह pollen grains के लिए लैंडिंग प्लेटफॉर्म के जैसा काम करता है। अब ये लैंडिंग प्लेटफॉर्म का मतलब क्या हुआ? देखो, जब एंथर से pollen grains बाहर निकलता है तो वह कहाँ जाता है? कौन सा भाग है Carpel का, वह कौन सा भाग है जो pollen grains को ग्रहण करेगा? वो है stigma. तो stigma हो गया ना लैंडिंग प्लेटफॉर्म। जैसे देखो यहाँ ये है एक स्टामेन, स्टामेन में ये हो गया एंथर, एंथर में बनेगा pollen grains. ये जो pollen grains है यह कहाँ आएगा? Stigma के ऊपर। चलो यहाँ आ गया, stigma के ऊपर आ गया pollen grains. ये प्रोसेस क्या कहलाएगा? पॉलिनेशन। ये प्रोसेस क्या कहला गया? पॉलिनेशन। यानी कि जब pollen grains एंथर से निकल करके stigma तक पहुंचता है तो हम इस प्रोसेस को बोलते हैं पॉलिनेशन। पॉलिनेशन हो गया। अब होगा क्या कि ये जो ovary है, इस ovary के अंदर में प्रेजेंट रहता है एक या एक से अधिक ovule. इसके अंदर प्रेजेंट रहता है एक या एक से अधिक ovule. हम लोग ovule के स्ट्रक्चर को आज ही ठीक से समझेंगे। अभी ovule का हम विस्तृत तरीके से फिगर नहीं बना रहे हैं। अभी जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट होने वाला है ovule, तो अभी तुरंत हम बताएंगे। तो ये सिंपल टाइप से फिगर बनाए हैं, ये हो गया ovule. इस ovule के अंदर में एक ओवल स्ट्रक्चर प्रेजेंट रहता है जिसको कहते हैं एम्ब्रायोसेक, और इस एम्ब्रायोसेक में दो फीमेल गैमेट प्रेजेंट रहता है, एक फीमेल गैमेट ये है और एक फीमेल गैमेट ये है। ठीक है, ये दो फीमेल गैमेट है। और पिछले लेक्चर में हम बता रहे थे कि pollen grains के अंदर में दो मेल गैमेट का निर्माण होता है। pollen grains के अंदर में दो मेल गैमेट का निर्माण होगा। और कैसे निर्माण होगा ये भी हम लोग आगे पढ़ेंगे। चलो, ये pollen grains के अंदर का दो मेल गैमेट है और ये ovule के अंदर का दो फीमेल गैमेट है, इसका नाम लिख देते हैं, ये हो गया ovule. जब पॉलिनेशन होता है, pollen grains stigma के ऊपर आ जाता है, तो stigma के ऊपर ये pollen grains अंकुरित होता है, जर्मिनेट करेगा। जैसे यह अंकुरित होगा तो इस pollen grain से एक ट्यूब निकलेगा और इस ट्यूब को हम कहते हैं पोलन ट्यूब, इसको बोलते हैं पोलन ट्यूब। अब ये पोलन ट्यूब धीरे धीरे स्टाइल से नीचे आएगा, फिर ovary के तरफ जाएगा और इधर से जो है यहाँ से ovule के अंदर में प्रवेश कर जाता है। देखो ovule के अंदर प्रवेश कर गया ना। ये जो दोनों मेल गैमेट है, ये जो pollen grain के अंदर का दो मेल गैमेट है, ये इस पोलन ट्यूब से होकर के धीरे धीरे आगे बढ़ेगा और आगे बढ़ते बढ़ते आ जाता है ovule के अंदर। अब एक मेल गैमेट जुड़ जाएगा एक फीमेल गैमेट से, दूसरा मेल गैमेट जुड़ जाएगा दूसरे फीमेल गैमेट से, यानी कि डबल फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया संपन्न होगी। उसके बाद फ्लावर का अधिकांश भाग मुरझा करके झड़ जाएगा। ये जो ovary है ये आगे चल करके फ्रूट का निर्माण करेगा, ये ovule है ये आगे चल करके सीड का निर्माण करेगा। ठीक, अभी हम लोग ये तो आगे का प्रोसेस है, हम लोग आगे पढ़ेंगे। अभी एनसीईआरटी बुक के हर लाइन को हम लोग को क्लियर करना है। तो क्या लिखा हुआ है, the stigma serves as the landing platform for pollen grains, यानी ये जो stigma है ये pollen grains के लिए लैंडिंग प्लेटफॉर्म का कार्य करता है। मतलब पॉलिनेशन के दौरान जो निकला हुआ pollen grains होता है वह stigma पर ही पहुंचता है। फिर देखो क्या है, the style is the elongated slender part beneath the stigma, मतलब ये जो स्टाइल है यह stigma के ठीक नीचे का पतला लंबा भाग होता है। ठीक है, ये जो स्टाइल है ये stigma के ठीक नीचे का पतला लंबा भाग होता है। The basal bulged part of the pistil is the ovary, यानी कि carpel का, carpel या pistil का जो बेसल पार्ट है, जो आधारीय भाग है, जो बल्ज पार्ट मतलब जो फुला हुआ है, ये जो फुला हुआ भाग, आधारीय फुला हुआ भाग है, ये क्या है, ovary है। ठीक, उसके बाद देखो क्या कहता है, inside the ovary is the ovarian cavity, यानी कि ovary के अंदर में एक कैविटी होती है, यानी कि ovarian cavity होती है, और उस ovarian cavity को हम कहते हैं Locule.
Ovary तो ये हुआ, और ovary के अंदर में एक कैविटी प्रेजेंट, एक खाली जगह मौजूद है, और उस खाली जगह को बोलते हैं Locule. और उसी Locule में प्रेजेंट रहता है क्या? Ovule. और ये जो ovule है, ovule में एक डंठल है जिसको बोलते हैं funicle. और ये जो funicle है यह ovary की दीवार के जिस पॉइंट पर जुड़ा, जैसे ये है funicle डंठल, ovule का डंठल, ये ovary के दीवार के इस जगह पे जुड़ा, तो यहाँ पर एक छोटा सा उभार होगा, और ये जो उभार है इसी उभार के माध्यम से यह funicle कनेक्ट रहता है ovary की दीवार से। हम इस उभार को बोलते हैं placenta. इसको क्या बोलेंगे? Placenta. तो यही बात यहाँ पे लिखा हुआ है, the placenta is located inside the ovarian cavity, यानी ovarian cavity के अंदर में placenta रहता है। याद रखो कि placenta वह जगह होता है जहां से कि ovule जुड़ा हुआ रहता है। ठीक है, ये सब हम लोग पहले भी पढ़े थे। अभी एनसीईआरटी बुक के हर लाइन को हम लोग क्लियर कर लिए और कुछ पॉइंट हमको अलग से भी देखने के लिए मिला। हम लोग अब समझते हैं Megasporangium या फिर ovule के बारे में। तो ovule कहाँ पर प्रेजेंट है? Ovule ovary के अंदर प्रेजेंट रहता है और ovule में एक डंठल होता है जिसको बोलते हैं funicle. ये funicle ovary की दीवार से जुड़ा रहता है, लेकिन कनेक्ट करने वाला एक स्ट्रक्चर कौन है? Placenta. अब हम लोग इस ovule के स्ट्रक्चर को ठीक से समझते हैं। तो हम लोग अब पढ़ते हैं ovule के बारे में। Ovule को, ovule को Megasporangium भी कहते हैं। Ovule को Megasporangium भी कहते हैं, याद रखना इस बात को। हम लोग अभी समझे ना कि Carpel का तीन भाग, stigma, स्टाइल और ovary. उस ovary के अंदर में ही छोटा-छोटा दानेदार स्ट्रक्चर प्रेजेंट रहता है जिसको हम बोलते हैं ovule या Megasporangium. हम उस ovule का एक स्ट्रक्चर बनाते हैं, जो लिखा हुआ है वो तो समझाएंगे ही। अभी हम एक ovule का स्ट्रक्चर बना रहे हैं। ध्यान से देखना है कि ovule जो होता है वह ovary के अंदर का काफ़ी सूक्ष्म स्ट्रक्चर होता है, बहुत दानेदार स्ट्रक्चर होता है। और एक ovule चारों ओर से, एक ovule चारों ओर से एक या दो कवर से घिरा रहता है, उस कवर को कहते हैं integument. एक ovule चारों ओर से एक या दो कवर से घिरा रहता है, उस कवर को बोलते हैं integument. तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ovule के integument को बनाते हैं। ठीक है, ये हमारा ovule तैयार हो रहा है और ovule का ये हुआ एक आवरण चारों ओर से घिरा हुआ, एक integument. ठीक है, ये हो गया एक आवरण, एक integument. इसके बाहर एक और आवरण होगा तो ये हो गया सेकेंड आवरण। इस फिगर को तुम सब अपने कॉपी में भी बना लेना, ठीक है। ये हो गया सेकेंड आवरण, दो आवरण। यहाँ पर एक छिद्र है, गैप है, ovule के चारों ओर integument तो होता है, लेकिन कि एक जगह में छिद्र होता है, ये छिद्र कहलाता है micropyle. तो ये हो गया integument. बाहर वाला आवरण कहलाएगा आउटर integument और अंदर वाला कहलाएगा इनर integument, ठीक है, नाम याद रखना है। और यहाँ पर एक छिद्र है, इस छिद्र को बोलेंगे micropyle, micropyle. ये जो ovule है उसमें एक डंठल लगा हुआ रहता है, चलो ये एक डंठल बना दिए, ठीक। Ovule का एक डंठल होता है, इस डंठल को कहते हैं funicle, इस डंठल को हम कहते हैं funicle, ठीक है। और ये जो डंठल है यही जुड़ा रहता है जाकर के ovary की दीवार से। लेकिन कि इस डंठल के यहाँ पर इस भाग में एक चपटा सा भाग होता है, उठा हुआ टाइप का, और ये जो उठा हुआ भाग है हम इसको बोलते हैं placenta, यही है placenta. और यही placenta प्रेजेंट रहता है ovary की दीवार पर, यानी कि ovary की दीवार में placenta चिपका रहेगा और placenta के ऊपर से ही ovule का डंठल funicle निकला हुआ रहेगा और funicle जाकर के जुड़ चुका है ovule से। तो ये हमारा ovule है और ovule में एक डंठल है funicle. ये funicle का जो बेस, basal part है वो कहला गया placenta. ये placenta कनेक्ट रहेगा ovary की दीवार से। अब ध्यान देना है, ये जो funicle है ये funicle ovule के जिस जगह से चिपका है, ये funicle ovule के जिस जगह में जाकर के टच हुआ, कहां पर टच हुआ, यहां पर देखो यही वाला पॉइंट है ना, यहां पर आकर के टच हो गया। तो हम इस जगह को कहते हैं hilum, ठीक है, H I L U M, hilum. मतलब funicle ovule के जिस पॉइंट से जाकर के कनेक्ट होता है उस पॉइंट को हम कहते हैं hilum. अब देखो ये जो hilum है, hilum जहां पर टच हुआ, देखो ये है funicle, ध्यान से देखो ये है funicle और इधर से आया ovule का integument, तो ये वह जगह है जहां पर दोनों जाकर के सट गया। तो हम इस पॉइंट को बोलेंगे क्या, hilum. लेकिन ये जो funicle है ये और आगे बढ़ता है और आगे बढ़ करके थोड़ा सा मुड़ करके इस तरह से उभार टाइप से बना करके फूल करके और ovule से पूरा इसे चिपका हुआ रहता है। देखो जिस पॉइंट पर कनेक्ट हुआ वो पॉइंट हो गया hilum. अब ये funicle जो है थोड़ा सा फूलेगा उभार के रूप में और ovule से इस तरह से पूरा चिपक जाएगा। तो ये वाला जो एरिया है ना funicle का, ये वाला जो, जो उभरा हुआ जो फ्यूनिक Ovule से जाकर के पूर्ण रूप से चिपक चुका है, इसको बोलते हैं रेफे। क्या बोलते हैं उसको? रेफे। तो हम लोग समझ गए कि ये जो Ovule है इसमें चारों ओर से दो कवर होता है, बाहर वाले कवर को कहते हैं आउटर integument, अंदर वाले को बोलते हैं इनर integument. ये जो integument है चारों ओर से Ovule को ढके रहता है, लेकिन एक जगह में छिद्र होता है, इस छिद्र को कहते हैं micropyle. Ovule में एक डंठल होता है, इसको बोलते हैं funicle. Funicle के basal part से जुड़ा रहता है placenta, ये placenta चिपका रहता है ovary की दीवार में। ये funicle ovule के जिस पॉइंट पर जुड़ता है उस पॉइंट को कहते हैं hilum. लेकिन funicle का जो फूला हुआ भाग Ovule से जाकर के चिपका रहता है उस भाग को हम बोलते हैं रेफे। अब ये जो Ovule है, इस Ovule का जो basal part है ये कहलाता है, जो basal part है इसको basal part ही बोलते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं सुना कि ये ऊपर है तो इसको basal part हम क्यों बोलेंगे, बताते हैं अभी। तो ये जो basal part है इसको हम बोलते हैं chalaza. Chalaza पढ़ो, chalaza पढ़ो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये जो basal part है ये कहलाता है chalaza. एक्चुअल में ये जो Ovule का फिगर बन रहा है ये उल्टा Ovule का फिगर बन रहा है, ये होना चाहिए इधर, मतलब ये वाला पार्ट होगा ऊपर, ये वाला भाग होगा नीचे, तो फिर ये basal part हो जाएगा। तो chalaza कहलाता है basal part, ठीक है, आधारीय भाग, और micropyle कहलाता है शीर्ष भाग, ठीक। ये हो गया chalaza. अब इसके अंदर यानी कि Ovule के अंदर में ये जो अंदर का पूरा भाग है, यहाँ पर एक टिश्यू भरा रहता है, यहाँ पर बहुत सारा सेल्स होता है, एक टिश्यू रहता है, बहुत सारा कोशिका प्रेजेंट रहता है, और उस टिश्यू को हम कहते हैं nucellus. उस टिश्यू को बोलते हैं nucellus. न्यूक्लियस नहीं है, सेल का न्यूक्लियस मत समझना, यहाँ पर बहुत सारा सेल्स होगा, सारे सेल्स को हम एक साथ बोलते हैं क्या, nucellus, ठीक। अब ये जो nucellus है, ध्यान से सुनना, अभी बहुत सारा बात हम ऐसा बोलने वा-, बोलने वाले हैं जो कि अगले लेक्चर में कवर होगा। अभी बस एक कहानी समझ लो, एक कहानी को ध्यान से समझ लेना है, अगले लेक्चर तक में हम लोग इस चीज़ को डिटेल्स में पढ़ेंगे। अभी एनसीईआरटी बुक में Ovule के बारे में बहुत ज़्यादा चीज़ नहीं दिया गया पढ़ने के लिए, लेकिन हम लोग जो आगे पढ़ने वाले हैं अगले लेक्चर में, तो उसका भी थोड़ा सा कहानी समझ लो। तो ये nucellus समझ में आया कि Ovule के अंदर का जो एक टिश्यू होता है उसको हम बोलते हैं nucellus. Nucellus में बहुत सारा सेल्स होता है, ठीक है। अब होता क्या है कि बहुत सारे सेल्स में से कोई एक सेल, ध्यान से सुनो, कोई एक सेल साइज में हो जाता है बड़ा, कोई एक सेल साइज में हो जाता है बड़ा, और वह कहलाता है मेगा स्पोर मदर सेल, वह कहलाता है मेगा स्पोर मदर सेल। यहाँ पर बहुत सारा सेल्स होगा, कोई एक सेल हो जाएगा आकार में बड़ा और वो कहलाएगा मेगा स्पोर मदर सेल। उस मेगा स्पोर मदर सेल में होता है मियोसिस डिवीजन। जैसे ही एक मेगा स्पोर मदर सेल में होगा मियोसिस डिवीजन तो बन जाएगा चार सेल, फोर सेल्स का निर्माण होगा, वो फोर सेल्स कहलाएगा मेगा स्पोर। वो फोर सेल्स क्या कहलाएगा, मेगा स्पोर। देखो हम बता रहे हैं कि ये जो न्यूसिलस है इसमें बहुत सारा सेल्स होता है। एक सेल साइज में बड़ा हो जाएगा और वो कहलाएगा megaspore mother cell. Megaspore mother cell में मियोसिस डिवीजन होगा तो बन जाएगा फोर सेल, वन टू थ्री फोर, इस तरह से फोर सेल बन जाएगा। ये फोर सेल कहलाता है मेगास्पोर। वन टू थ्री फोर, ये है फोर मेगास्पोर। इस फोर मेगास्पोर में से जो थ्री मेगास्पोर है ये नष्ट हो जाता है, डीजनरेट कर जाएगा, खत्म हो जाएगा। फोर में से तीन मेगास्पोर नष्ट हो जाता है और बचता है केवल एक मेगास्पोर। ठीक है, तो याद रखना है कि किधर से नष्ट होगा, तो micropyle वाले छोर का, micropyle वाले छोर का जो तीन मेगास्पोर है ये नष्ट हो जाता है और chalaza वाले छोर की ओर का जो एक ये जो एक मेगास्पोर है ये बचा रह जाता है। तो ये है एक फंक्शनल मेगास्पोर। बना था चार लेकिन तीन नष्ट हो गया, बचा कितना मेगास्पोर, एक मेगास्पोर। अब यही जो एक मेगास्पोर है यही फीमेल गेमेटोफाइट अवस्था का फर्स्ट रूप होता है। फीमेल गेमेटोफाइट अवस्था की शुरुआत यहीं से होती है, मतलब ये जो मेगास्पोर जो है इसके अंदर में ही फीमेल गेमेट आगे चल करके बनेगा। यही हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है, चूंकि मियोसिस से बना हुआ है। अब होता क्या है, ये जो एक मेगास्पोर है ये साइज में हो जाता है बड़ा, ये जो एक मेगास्पोर है ये साइज में हो जाता है बड़ा और बड़ा होकर के वो कहलाता है एम्ब्रायोसेक। तो अभी हम फिगर का ये सब पार्ट मिटाते हैं और इस एक मेगास्पोर को बड़ा करके बना देते हैं। तो देखो वह जो एक मेगास्पोर था वो साइज में हो चुका है काफी बड़ा, देखो बड़ा हो गया ना, अब ये कहलाएगा एम्ब्रायोसेक। तो ये तो एक सेल है, इसमें एक न्यूक्लियस प्रेजेंट रहेगा, इसके अंदर में एक न्यूक्लियस प्रेजेंट रहेगा। अब उसका जो एक न्यूक्लियस होता है, मेरी बात ध्यान से सुनो, इसका जो एक न्यूक्लियस होता है उसमें लगातार तीन बार माइटोसिस डिवीजन होता है। एक न्यूक्लियस में लगातार तीन बार माइटोसिस डिवीजन होगा, तो कुल कितना न्यूक्लियस बन जाएगा? जैसे एक न्यूक्लियस है, फर्स्ट माइटोसिस हुआ, दो न्यूक्लियस बनेगा, दोनों में फिर सेकेंड माइटोसिस हुआ, दो से चार न्यूक्लियस बनेगा, और चारों में फिर थर्ड माइटोसिस हुआ, तो कुल कितना हो जाएगा, चार दूना आठ बन जाएगा, यानी कि आठ न्यूक्लियस बन जाता है। यानी ये जो मेगास्पोर जो बड़ा हो चुका है इसमें कितना न्यूक्लियस बन गया, आठ। तो आठ न्यूक्लियस जो बनेगा उसमें से तीन न्यूक्लियस चला जाता है chalaza वाले छोर की ओर, तीन न्यूक्लियस आ जाएगा micropyle वाले छोर की ओर। ठीक है, तीन न्यूक्लियस आ गया कहाँ, micropyle वाले छोर की ओर, और दो न्यूक्लियस जो है ये रह जाता है बीच में। हम क्या बोले, जो मेगास्पोर रहता है उसके एक न्यूक्लियस में लगातार तीन बार माइटोसिस होगा, तो बन जाएगा टोटल कितना, एट न्यूक्लियस। एट न्यूक्लियस में से तीन न्यूक्लियस चला जाता है chalaza वाले छोर की ओर, थोड़ा ऊपर की ओर चला गया, और तीन न्यूक्लियस आ गया नीचे को, यानी कि micropyle वाले छोर की ओर आ गया, दो न्यूक्लियस रह गया बीच में। अब होता क्या है कि ऊपर और नीचे के सभी न्यूक्लियस के चारों ओर सेल वॉल का निर्माण हो जाएगा। मतलब ये जो तीन न्यूक्लियस है इसके चारों ओर cell wall, cell wall, cell wall बन गया। जैसे सेल वॉल बनेगा तो ये थ्री सेल्स का सेल्स बन गया, तीन कोशिका बन गया। यहाँ पर ये जो तीन न्यूक्लियस है इसके भी चारों ओर सेल वॉल बन जाएगा, सेल वॉल, सेल वॉल, और फिर ये भी हो गया सेल वॉल। तो यहाँ भी कितना न्यूक्लियस हो गया, कितना सेल हो गया, तीन सेल हो गया। ठीक, अब और ये जो बीच का जो न्यूक्लियस है इसके चारों ओर इस तरह से सेल वॉल बनता नहीं है। तो ऊपर में ये जो तीन सेल्स का ग्रुप दिखाई पड़ रहा है, इस तीनों को हम कहते हैं एंटीपोडल सेल्स, एंटीपोडल सेल्स। ठीक, नंबर कितना है इसका, थ्री। तीनों सेल हैप्लॉइड होगा, तीनों सेल हैप्लॉइड होगा। ठीक, अब नीचे में ये जो तीन सेल्स है, इस तीन सेल्स में से बीच वाला जो सेल है ये होता है साइज में थोड़ा सा बड़ा, इसको बोलते हैं एग सेल, इसको बोलेंगे एग सेल। तो एग सेल कितना है, वन। ठीक, और ये जो साइड में दो सेल है, इस दोनों सेल को हम कहते हैं सिनर्जिड्स। ठीक है, सिनर्जिड्स। और सिनर्जिड्स का नंबर कितना है, टू। अगर एक एग सेल और दो सिनर्जिड्स को हम मिला दें तो मिला करके हम इसको बोलते हैं एग एपरेटस। जगह की कमी है, मिला करके हम इसको बोलेंगे क्या, मिला करके हम इसको बोलेंगे एग एपरेटस। ठीक है, एग एपरेटस। अब ये जो बीच में दो न्यूक्लियस है, इस दोनों न्यूक्लियस को कहते हैं पोलर न्यूक्लियाई। ठीक है, पोलर न्यूक्लियाई का नंबर कितना है, टू, पोलर न्यूक्लियाई। तो ए और फिर ये पूरा स्ट्रक्चर, ये जो गोल स्ट्रक्चर है, हम इसको बोलेंगे एम्ब्रायोसेक। क्या बोलेंगे, एम्ब्रायोसेक, यानी वही मेगास्पोर अब क्या कहला गया, एम्ब्रायोसेक। तो ovule के अंदर में जो nucellus होता है उसमें से कोई एक सेल साइज में बड़ा हो जाएगा, बनाएगा megaspore mother cell. Megaspore mother cell में मियोसिस होगा, बनेगा चार मेगास्पोर। चार में से तीन मेगास्पोर नष्ट हो जाएगा, बचेगा एक मेगास्पोर। अब वो जो एक मेगास्पोर है वो साइज में हो जाता है बड़ा और फिर बड़ा होकर के कहलाता है एम्ब्रायोसेक। और उसका जो एक न्यूक्लियस है उसमें लगातार तीन बार होगा माइटोसिस, बन जाएगा एट न्यूक्लियस। एट न्यूक्लियस में से तीन चला गया chalaza वाले छोर की ओर, तीन आ गया micropyle वाले छोर की ओर, दो रह गया बीच में। तो ऊपर और नीचे के न्यूक्लियस के चारों ओर सेल वाल बन जाएगा और ये हो गया थ्री, थ्री सेल यहाँ, थ्री सेल यहाँ, सिक्स सेल यहाँ पर बन गया और ये बीच में दो न्यूक्लियस रह गया। अच्छा, यहाँ पर बताना है कि इसमें टोटल कितना सेल और कितना न्यूक्लियस है। न्यूक्लियस तो हमको दिखाई पड़ रहा है थ्री थ्री सिक्स और टू एट, एट न्यूक्लियस। यहाँ सेल कितना है, तीन तीन छः। और ये जो बड़ा सा है ना, जिस बड़े सेल के अंदर में ये सब छोटा छोटा सेल प्रेजेंट है, ये भी एक सेल ही है। इस बड़े से सेल को बोलते हैं सेंट्रल सेल, इस बड़े सेल को बोलते हैं सेंट्रल सेल। हम लोग अगले क्लास में इसको ठीक तरीके से पढ़ेंगे। इस बड़े सेल को बोलेंगे सेंट्रल सेल। तो यहां पर ovule के अंदर जो एम्ब्रायोसेक है या ये जो फीमेल गेमिटोफाइट अवस्था है, यह एट न्यूक्लिएट और सेवन सेल्ड के रूप में रहता है। यानी ये जो एम्ब्रायोसेक या फीमेल गेमिटोफाइट, यानी कि देखो ये जो एग सेल है ये हुआ एक फीमेल गेमिट, और ये जो पोलर न्यूक्लियाई है धीरे धीरे दोनों पोलर न्यूक्लियाई आपस में जुड़ जाएगा। धीरे धीरे आगे चल करके ये दोनों पोलर न्यूक्लियाई आपस में जुड़ जाएगा और जुड़ करके कहलाता है सेकेंडरी न्यूक्लियस। जब दोनों जुड़ जाएगा तो वो कहलाएगा क्या, सेकेंडरी न्यूक्लियस। वो सेकेंडरी न्यूक्लियस भी एक फीमेल गेमेट होता है। तो एक फीमेल गेमेट हो गया एग सेल, दूसरा फीमेल गेमेट हो गया सेकेंडरी न्यूक्लियस। कैसे बनेगा, जब ये दोनों पोलर न्यूक्लियस आपस में फ्यूज कर जाएगा, जुड़ जाएगा, तो एक डिप्लॉइड न्यूक्लियस बनेगा, वही डिप्लॉइड न्यूक्लियस कहलाएगा सेकेंडरी न्यूक्लियस, वह भी एक फीमेल गेमेट होगा। तो ये जो फीमेल गेमेटोफाइट अवस्था है यह सेवन सेल्ड और एट न्यूक्लिएट स्ट्रक्चर के रूप में रहता है। अब हम लोग देखते हैं एनसीईआरटी बुक में क्या लिखा हुआ है। देखो Megasporangium या ovule के बारे में क्या लिखा हुआ है। The ovule is the small structure attached to the placenta by means of a stalk called funicle. देखो क्या कहता है कि जो ovule है यह एक स्मॉल स्ट्रक्चर होता है, छोटा स्ट्रक्चर होता है, और वह जो है placenta नाम के स्ट्रक्चर के द्वारा, ये देखो placenta, placenta नाम के स्ट्रक्चर के द्वारा एक डंठल यानी कि funicle के माध्यम से कनेक्ट रहता है। ठीक, फिर है The body of the ovule fuses with the funicle in the region called hilum, यानी कि body of the ovule fuses with the funicle in the region called hilum. यानी ये जो funicle है, funicle ovule के जिस भाग से जुड़ता है हम उस भाग को क्या बोलते हैं, hilum. ठीक, आगे देखो क्या है, Thus hilum represent the junction between ovule and funicle, यानी hilum जो होता है वह ovule और funicle दोनों के बीच का क्या है, जंक्शन है। hilum क्या है, ovule और funicle दोनों के बीच का जंक्शन, वो जहां पर कनेक्ट हुआ वो पॉइंट है। आगे देखो क्या है, Each ovule has one or two protective envelopes, यानी कि लेयर कॉल्ड integuments, यानी कि प्रत्येक ovule में एक या दो प्रोटेक्टिव लेयर कवर होता है। यहां दो कवर, एक दो, यहां से यहां तक एक लेयर, फिर यहां से यहां तक दूसरा लेयर, तो एक या दो लेयर होता है, कवर होता है, प्रोटेक्टिव लेयर होता है, और उस लेयर को हम बोलते हैं integument, जिसमें से बाहर वाले लेयर को बोलेंगे आउटर integument, अंदर वाले को बोलेंगे इनर integument. ठीक, फिर देखो क्या है, Integuments encircle the nucellus except at the tip. देखो क्या कहता है कि ये जो ये जो integument है ये nucellus, अब nucellus क्या हुआ, ये मेन ovule का जो मेन बॉडी है, ovule का ये जो मेन बॉडी है यही कहलाता है nucellus. तो nucellus को यह integument चारों ओर से घेर लेता है, लेकिन एक जगह को छोड़ करके, वह जगह कौन सा है, यह है micropyle. कहता है integument encircle the nucellus except at the tip where a small opening called micropyle. ठीक है, मतलब micropyle वाले जगह में integument नहीं होता है, बाकी ovule के सभी भाग को चारों ओर से integument घेरे रहता है। ठीक, आगे देखो क्या है, Opposite the micropylar end is the chalaza representing the basal part of the ovule. मतलब ये जो micropyle है इसका जो अपोजिट साइड है, यानी micropyle ये है तो इसका अपोजिट साइड ये हो गया, वो क्या कहलाता है, chalaza. और chalaza क्या चीज को दर्शाता है, तो यह ovule के basal part को दर्शाता है। basal part मतलब ये जो है रियल में होना चाहिए नीचे और इस भाग को होना चाहिए ऊपर, लेकिन नीचे का पार्ट ऊपर की ओर है और ऊपर का पार्ट नीचे की ओर है। मतलब ये जो ovule है ये उल्टा ovule का फिगर है। उल्टा ovule होता है, सीधा भी ovule होता है। ज़्यादातर जो प्लांट होता है, जितना एंजियोस्पर्मिक प्लांट होता है उसमें उल्टा ovule प्रेजेंट रहता है। ठीक है, उसको उल्टा ovule को बोलते हैं एनाट्रोपस ovule. हम लोग आगे ovule के टाइप को पढ़ेंगे। और जो कुछ प्लांट होता है, जो जिम्नो जो जिम्नो जिम्नोस्पर्म का जो प्लांट होता है उसका ovule सीधा होता है, मतलब उसमें ये वाला पार्ट रहेगा ऊपर, ये वाला पार्ट रहेगा नीचे। तो chalaza जो है ये ovule का basal part होता है।
Enclosed within the integument is a mass of cell called nucellus, यानी कि enclosed within the integument is a mass of cells called nucellus, यानी कि ये जो integument है ये ovule के एक भाग को, जिस भाग को चारों ओर से कवर करता है उस भाग को हम क्या बोलते हैं, nucellus कहते हैं। ठीक, cells of the nucellus have abundant reserve food materials, मतलब कहता है कि न्यूसिलस का जो सेल्स होता है ना, ये जो न्यूसिलस में बहुत सारा सेल्स होता है उसमें बहुत सारा फूड रिजर्व रहता है, इसमें बहुत सारा भोजन जमा हुआ रहता है, जमा रहता है। ठीक, लोकेटेड इन दी एम्ब्रायोसेक और फीमेल गैमेटोफाइट, यानी कि ये जो एम्ब्रायोसेक या फीमेल गैमेटोफाइट के पास न्यूसिलस है, इसमें जितना भी सेल्स होगा उन सभी सेल्स में फूड जमा रहता है। ठीक, an ovule generally has a single embryosac formed from a megaspore. देखो क्या कहता है, an ovule generally has a single embryosac, single embryosac, ठीक है, फॉर्म्ड फ्रॉम ए मेगास्पोर, यानी कि एक ovule में जनरली एक एम्ब्रायोसेक होता है, एक ovule में प्रायः एक ही एम्ब्रायोसेक होता है, कभी कभी एक ovule में एक से ज़्यादा एम्ब्रायोसेक हो सकता है। तो अभी हम क्या बोल रहे हैं कि एक ovule में जनरली एक एम्ब्रायोसेक होता है और वह एक एम्ब्रायोसेक किससे बना होता है, मेगास्पोर से। मेगास्पोर मदर सेल में मियोसिस हुआ था, चार मेगास्पोर बना था, चार मेगास्पोर में से तीन नष्ट हो गया था, बचा था एक मेगास्पोर, वही एक मेगास्पोर साइज में बड़ा होकर के क्या बनाया, एम्ब्रायोसेक। इसके आगे अभी एनसीईआरटी बुक में लिखा हुआ नहीं है, इसके आगे जो हम लोग पढ़ेंगे वो अगले क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। तो हम लोग एम्ब्रायोसेक और जो डेवलपमेंट ऑफ फीमेल गैमेटोफाइट होता है, फीमेल गैमेट कैसे कैसे बनता है, अभी तो बस बना करके हम दिखा दिए, इसका पूरा प्रोसेस हम लोग पढ़ेंगे कि एक मेगास्पोर मदर सेल से किस तरह से एम्ब्रायोसेक बनेगा, उसमें किस तरह से फीमेल गैमेट बनेगा, हम लोग ये सब चीज़ पढ़ेंगे। ठीक, तो अभी के क्लास में हम लोग समझ गए कि ovule का ये स्ट्रक्चर किस तरह का होता है और इसके अंदर में फीमेल गैमेट कैसे बनता है, ये हम लोग अगले क्लास में पढ़ेंगे। क्लास मिस नहीं करना है, जिसका पीछे का क्लास छूटा हुआ है वह पीछे का वीडियो देख लें जा करके, और सभी पॉइंट को समझना है, सभी पॉइंट को कॉपी में लिखना है, याद भी करना है। ठीक, हम लोग मिलेंगे अगले क्लास में।